तो आज इस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, उसका नाम है मेलीजिया और ये रिलीज़ हुई थी ईयर 1973 में। तो आज की इस मूवी में देखोगे आप एक ऐसी मेड को जिसके पीछे घर के सारे मर्द पड़ जाते हैं और उसमें से एक बंदा बाजी मार भी जाता है और ना सिर्फ़ बाजी, इसके साथ साथ वो और भी बहुत कुछ मारता है और वो कैसे, कब, कहाँ, क्यों, किस किस स्टाइल में, वो सब आप आज की इस मूवी में देखने वाले हो। चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले दोस्तों आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि हम लोगों ने एक स्लैशर कॉन्टेंट के लिए भी नया चैनल बनाया है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो आप प्लीज़ उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। खैर मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि किसी लेडी का फ्यूनरल चल रहा है। दोस्तों, यहाँ पर उसका हस्बैंड भी है, जिसका नाम है चाचा चौधरी, रामू, श्यामू और समोसू। ये तीनों के तीनों बेचारे उनके चले जाने की वजह से बहुत दुखी हैं। पर यहाँ पर हम साफ़ साफ़ नोटिस कर पा रहे हैं कि आंटी के चले जाने का फ़र्क ना तो चाचा में नज़र आ रहा है और ना ही उनके तीनों बेटों में नज़र आ रहा है। वो लोग बस यहाँ के लोगों को दिखाने के लिए ही ज़बरदस्ती सड़ूसा मुँह बनाकर बैठे हैं। खैर, नौटंकी खत्म हो जाती है और ये लोग भी अपने घर वापस आ जाते हैं। पर यहाँ पर जब घर वापस आते हैं तो इनके घर में दिखती है इन्हें एक कुंवारी कन्या। अब इसे देख करके ये लोग बड़े हैरान है कि ये कन्या आखिर यहाँ पर कर क्या रही है। अंदर आकर के वो देखते हैं कि उसने घर को बड़ा साफ़ सुथरा कर रखा है। उसके साथ साथ खाने के लिए भी खाना बना कर रखा है। अब खड़े खड़े ही पूरा एक ट्रक भर करके इज़्ज़त मिल गई है तो इन लोगों को भी बर्दाश्त नहीं हो रहा। तो ये लोग पूछ लेते हैं कि बिटिया आखिर तुम हो कौन? तो इस पर वो बताती है कि मेरा नाम एंजेला है और मैं यहाँ की मेड हूँ। मुझे कल ही आंटी ने हायर किया था और आज ही आंटी निपट ली। यहाँ पर वो तीनों इसे यहाँ पर देख करके बड़ा रिलीफ फील करते हैं कि चलो काम नहीं करना पड़ेगा। जिसके बाद एक दो दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि एंजेला उनका घर बहुत अच्छे से संभाल कर रख रही है। इस बीच जो उनका सबसे छोटा बेटा है श्यामू, वो भी बेचारा थोड़ा सा खुश रहने लगा है क्योंकि एंजेला उसकी इतनी केयर करती है कि वो अब धीरे धीरे अपनी मॉम को भूल रहा है और ना सिर्फ़ वो ही, उसके साथ साथ घर के सभी लोग उससे बहुत खुश हैं। खैर, इसी बीच हम एक आंटी को देखते हैं जिनका नाम है श्रीमती कैरलो देवी। तो यहाँ पर जो कैरलो देवी है अर्थात कैरलो, वो चाचा चौधरी को किसी तरह से फंसाना चाहती है, क्योंकि वो ठहरे एक बड़े बिजनेसमैन और यहाँ पर अगर अंकल जी पट गए तो कैरलो देवी की तो ज़िंदगी बन जानी है। पर यहाँ पर चाचा तो पटने का नाम नहीं ले रहे हैं, परंतु यहाँ पर अपना जो समोसू है उसका इंटरेस्ट अब आंटी की तरफ़ बढ़ने लगा है। और ये चीज़ हम देखते हैं कार में जब वो उनके साथ जा रहा था। यहाँ पर उसकी निगाहें तो कुछ और देख रही थी, परंतु उसकी उंगलियाँ कहीं और जा रही थी। आंटी भी इस चीज़ को नोटिस करती है, परंतु वो उसे कुछ कहती नहीं। अगले दिन एंजेला ने ऐसा अनुभव किया कि उसके कोट में एक पुष्प रखा हुआ है। जब वह उसे निकाल करके अपने नेत्रों से दर्शन करती है तो वो अति चिंतित हो जाती है कि ये पुष्प आखिर रखा तो रखा किसने, परंतु इतना ही अधिक नहीं था कि इतने में ही अपना समोसू टूटी हुई टांग लेकर चला आता है। टूटी हुई नहीं कहेंगे, घायल कहेंगे, क्योंकि अभी अभी ही फुटबॉल खेलते हुए एक कांच का टुकड़ा उसके पैर में चला गया। जिसके बाद एंजेला उसकी पैंट को उतार करके उसके पैर पर दवाई वगैरह लगाती है और यहाँ पर समोसू को जो खुशी मिल रही है वो उसकी हम दोनों टांगों के बीच में आराम से देख सकते हैं। खैर, यहाँ पर वो अपनी प्रसन्नता का इतना व्याख्यान नहीं करता है, परंतु वो जाता है अपने एक मित्र के पास और उसे जाकर के इस घटना का संपूर्ण विवरण देता है, जिस पर उसका मित्र कहता है कि क्या तुम्हारी जो नौकरानी है वो इतनी कामुक है, अर्थात वो तो हमारा भी यंत्र ले लेगी। जिस पर समोसू ने कहा कि नहीं बेटा नहीं, सिर्फ़ मैं ही दूँगा।
जिसके बाद वो दोनों ऐसे ही फालतू की बीसी पेलने लगते हैं। तो उसका दोस्त बोलता है कि ठीक है, तुम अपनी नौकरानी की मुझे दिखा देना और इसके बदले मैं अपनी बहन की तुम्हें दिखा देता हूँ। जिसके बाद वो समोसू को अपनी बहन के रूम के पास ले जाता है, जहाँ पर उसकी बहन कपड़े चेंज कर रही थी और यहाँ पर ये दोनों शीशे से उसकी बहन का वेशभूषा बदलावन अपने नेत्रों से प्रत्यक्ष रूप में देख रहे थे। उसी रात्रि हर बार की तरह एंजेला समोसू के रूम में आती है। आज जो तुम सोच रहे हो वो नहीं, क्योंकि यहाँ पर समोसू के साथ ही उसका भाई श्यामू सोता है। तो जिस तरह से तुम रात में चद्दर गंदा करते हो, उसी तरह से बेचारा छोटा श्यामू अपना बिस्तर गंदा कर देता था। इसलिए एंजेला रात में आकर के चेक करती थी कि कहीं श्यामू ने बिस्तर तो नहीं गंदा कर दिया। और इसी बात का अनुमान लगाने के लिए जब वो उसके कक्ष में आती है तो यहाँ पर फ़िलहाल श्यामू ने तो बिस्तर नहीं गंदा किया था, परंतु उसके जाने के बाद अपने समोसू की पैंट ज़रूर गंदी हो जाती है, क्योंकि वो आई यहाँ पर अपनी नाइटी पहनकर थी। इसके अगले ही दिन एंजेला छुप करके देख लेती है कि आखिर उसके कोट में पुष्प रखता कौन है। यहाँ पर पकड़ा जाता अपना समोसू, जिसकी ठरक का लेवल बहुत ऊपर चढ़ चुका है और वो किसी भी तरह से एंजेला की प्राप्त करना चाहता है। और अपना समोसू दूसरी तरफ़ बैकअप प्लान लेकर भी चल रहा है, क्योंकि वो अक्सर अपने उस मित्र के घर जाया करता था, उसे अपनी और एंजेला की बनावटी कहानियाँ सुनाया करता था और इस बात के बदले उसका मित्र अपनी बहन को उसके हाथों में सौंप देता है। अब फ़िलहाल तुम यही सोच रहे होगे कि समोसू कितना बड़ा ठरकी है, तो मेरे भाई ऐसा नहीं है, आखिर समोसू आया भी तो कहाँ से है, अपने पिता से, तो उसके पिता भी परम ठरकी है। यहाँ पर वो अखबार पढ़ने के बहाने एंजेला के अंग प्रत्यंग को निहारा करते हैं, परंतु अभी अपने चाचा चौधरी इस बात को लेकर के अति चिंतित हैं कि एंजेला का कोई पूर्व प्रेमी ना हो, जिस पर बातों ही बातों में वो एंजेला से इस प्रश्न को पूछ लेते हैं, जिसके उत्तर में एंजेला ने कहा कि उसका कोई भी प्रेमी नहीं है। अब जब उन तीनों ने ये सुना तो उनकी प्रसन्नता उनके मुख एवं उनकी पैंट दोनों पर हमें साफ़ साफ़ दिखाई देती है। खैर अब उन तीनों को ही हरी झंडी मिल चुकी है तो सबसे पहला प्रयास करता है अपना रामू, जो उसे घर में छेड़ने का प्रयत्न कर रहा था, परंतु इतने में ही अपना समोसू आ गया, जिसे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि वो सुपरमैन है, तो वो यहाँ पर उसको बचाने के लिए जाता है, जिस पर उसकी गंदी तोड़ी जाती है। अब वो यहाँ पर पिल पल के रामपाल बन चुके हैं, तो वो बेचारे शांति से अपने रूम में लेटे होते हैं। यहाँ पर एंजेला को लगता है कि बेचारा मेरे ही चक्कर में ठूसा गया है, इसलिए वो उसके पास जाकर के उसका आत्म मनोबल बढ़ाती है और उससे ये भी बता देती है कि हाँ मुझे पता है समोसू, तुम ही हो वो जो मेरे कोट में पुष्प रखते हो, परंतु इस बात से मुझे कोई भी समस्या नहीं है, इवन मैं तो तुम्हें इस बात के लिए और प्रोत्साहित करूँगी। उसी रात्रि सबसे बड़ा भ्राता यानी अपना रामू, वो एंजेला के कमरे में जाता है ताकि वो उसके साथ पेलन कार्यक्रम का आयोजन कर सके, परंतु इतने में ही अपना सबसे स्मार्ट बॉय समोसू उसे देख लेता है, जिसके बाद वो कुछ कर पाता, परंतु इतने में ही उसके नेत्र पड़ते हैं अपने पिता पर, जो स्वयं बिल्कुल बन ठन करके लाली लिपस्टिक लगा करके खुद जा रहे थे एंजेला के कक्ष में, ताकि वो भी उसके साथ पेलन कार्यक्रम का परम सुख उठा सके। हालाँकि यहाँ पर गौर करने वाली वार्ता यह है कि उन तीनों को ही नहीं पता है कि वो तीनों के तीनों एंजेला पर दिल हार बैठे हैं, परंतु अपना समोसू ही है जो उन सबका जानता है, जिसके बाद वो अपनी बाबू एंजेला के छेद की रक्षा करने के लिए एक कदम उठाता है और कदम उठाने के बाद वो एक ग्लास उठाता है और ग्लास को विंडो में दे मारता है, जिसके बाद वहाँ का सिक्योरिटी अलार्म बज पड़ा और सभी को ऐसा लगने लगता है कि मानो उनके घर में चोर।
आ घुसे हो। जिसके बाद जल्दी से पुलिस को बुलाया जाता है, परंतु पुलिस की छानबीन के बाद ऐसा कोई भी सूत्र नहीं मिलता जिसके थ्रू वो ये जान सकें कि यहाँ पर चोरों का आगमन हुआ था। इसलिए पुलिस वहाँ से जाने लगती है, परंतु इतने में ही चाचा चौधरी के दिमाग में पता नहीं कहाँ से ये बात आ जाती है कि शायद चोर नहीं होंगे, उनकी मरी हुई पत्नी की आत्मा होगी, क्योंकि हो सकता है कि उनकी धर्म पत्नी ना चाहती हो और शायद इसी कारणवश वो उन्हें रोकने के लिए आई होंगी। खैर, अपनी धर्म पत्नी को अपने से दूर चले जाने पर भी अपने चाचा चौधरी को कोई भी दुख नहीं हुआ था तो उनके वापस आने पर घंटा दुख होगा। इसलिए वो डिसाइड करते हैं कि वो एंजेला का पीछा नहीं छोड़ेंगे, जिसके बाद वो अगला प्रयत्न करते हैं एंजेला से शादी करने का। पर एक समस्या थी कि यहाँ पर समोसू उपस्थित था। अब उसकी उपस्थिति में इस तरह का कोई निर्णय तो लिया नहीं जा सकता। तो चाचा उसके गमन के लिए एक उपचार निकालते हैं और समोसू से कहते हैं कि तुम जाओ करोल देवी आंटी के पास और उनके पास ही कुछ सामान है उसे वहाँ पर पहुँचा कर आओ। यहाँ पर समोसू अपने पिता की आज्ञा को तो टाल नहीं सकता था, परंतु वो समझ रहा था कि उसके पिता के मन में आखिर चल क्या रहा है। इसलिए वो अपने ठरकी मित्र से कहता है कि तुम जाओ और मेरे घर में नाक बन के बैठ जाना, जब तक मैं वापस ना जाऊँ तब तक तुम उठना नहीं, ताकि मेरे पिता एंजेला के साथ विवाह का प्रस्ताव रख ही ना पाए। खैर, यहाँ पर हम कोरेलो देवी के ग्रह का दृश्य देखते हैं। यहाँ पर कोरेलो देवी भी मियाँ खलीफा से कम नहीं है। यहाँ कतई वो स्टेप मॉम वाला सारा कोर्स करके आई है। जिस तरह से वो समोसू को आमंत्रित कर रही थी अपने वर्टिकल होठों को चटवाने के लिए, जिससे हमें साफ साफ समझ आ रहा है कि आंटी बिना मूंगफली खाए मानेंगी नहीं। परंतु यहाँ पर इनका कुछ इंतजाम हो पाता, इतने में ही वो ठरकी मित्र पुनः वापस आ गया और उसने समोसू से कहा कि तुम्हारे जो पिता हैं उन्होंने तुम्हारे घर से मुझे डांट करके भगा दिया है। ये बात जब समोसू सुनता है तो जल्दी से आंटी को करता है साइड में और शीघ्र अतिशीघ्र भागता है अपने घर की तरफ। परंतु उसके यहाँ पर पहुंचने से पहले ही देरी हो चुकी थी, क्योंकि उसके पिता ने अपनी शादी का प्रस्ताव एंजेला के सामने रख दिया था। इस बात पर एंजेला भी ना करने नहीं वाली थी, क्योंकि वो बहुत धनी थे और धन किसको नहीं प्यारा। परंतु यहाँ पर बाहर खड़ा अपना समोसू ये सब कुछ सुन रहा है, जिसके अगले ही दिन अपने चाचा चौधरी पहुंच जाते हैं अपनी मॉम के पास, अर्थात समोसू की दादी माँ। यहाँ पर चाचा चौधरी किसी तरह से समोसू की दादी माँ को मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इस विवाह के प्रस्ताव पर अपनी हामी भर दें, परंतु यहाँ पर दादी उसके विवाह का प्रस्ताव मानती ही नहीं और उसे समझाते हुए कहती हैं कि बेटा आखिर ऐसा क्या हो गया कि तुम्हें एक तुच्छ दासी से विवाह करना पड़ रहा है। यहीं पर कक्ष के द्वार पर खड़ा अपना समोसू ये सब कुछ साफ साफ सुन रहा था, तभी उसके मस्तिष्क में एक खुरापाती विचार ने जन्म लिया और वो वहीं पर खड़े खड़े खड़ा करके यह प्लान बना लेता है कि वो किसी भी तरह से ऐसा सिद्ध कर देगा कि जो उसकी स्वर्गवासी माता है, उनकी जो आत्मा है वो यह नहीं चाहती कि उसके जो पिता है वो दूसरी शादी करें। यदि ऐसा सिद्ध हो गया तो कोई भी नहीं है जो इनकी शादी करवा सके। जिसके बाद उसी रात समोसू जाता है अपने सबसे छोटे भ्राता अर्थात श्यामू के पास। श्यामू जो कि गहरी निद्रा में लीन था, तो वो उसे जगा करके बोलता है कि हे भ्राता, कहाँ गई तुम्हारी मातृभक्ति? तुम्हें अपनी माँ से प्रेम नहीं? क्या तुम्हारी माँ इतनी बुरी थी कि तुम उनके जाने के बाद किसी दूसरी कन्या को अपने माँ स्वरूप स्वीकार कर लोगे? एक बार तुम विचार करके देखो कि ऊपर स्वर्ग में बैठी हमारी माता को जब ये बात पता चलेगी तो उन्हें कितना दुख होगा।
ये बात जब उनका छोटा भ्राता अर्थात श्यामू सुनता है तो उसका हृदय कंपित हो उठता है। इस पर उसके आंखों से आंसू ठीक उसी प्रकार झलकने लगते हैं जैसे आपका द्रव। उसके करुणा का ये शोर सुन करके और आंखों की धार देख करके वहां के सभी लोग उससे पूछते हैं कि आखिर क्या कारण हो गया कि तुम इतनी रात्रि में इतने दुखी हो। जिस पर श्यामू ने उन सभी को अपनी मन की व्यथा बताई कि मैं किसी भी पराई स्त्री को अपनी माता स्वरूप स्वीकार नहीं कर सकता। यदि मुझे कोई माता चाहिए तो मेरी वही पुरानी वाली माता। यहीं पर उसके निकट खड़ी दादी माँ जब उस छोटे से बच्चे के दिल की पुकार सुनती हैं तो वो अपने निर्णय पर पूरी तरह से अटल हो जाती हैं। और अब जब माता जी ने संपूर्ण रूप से मना कर ही दिया है तो वो बेचारे अपने ग्रह पर वापस लौट आते हैं। यहाँ पहुंचते ही एंजेला को एक क्षण भी नहीं लगता ये समझने में कि ये सारा किया धरा समोसू का था, क्योंकि वो जानती है कि समोसू का खुराफाती दिमाग जब तक उसके छेद को चाट नहीं लेता तब तक वो कुछ ना कुछ खुराफात करता ही रहेगा। जिस पर वो घर पहुंच करके समोसू को बहुत खरी खोटी सुनाती है। समोसू जब इस बात पर विचार करता है कि एंजेला शादी के लिए इतना ज्यादा उत्सुक क्यों है, तो उसे समझ आता है कि एंजेला इसीलिए विवाह करना चाहती है ताकि जो उसकी गरीबी है वह मिट सके और वो भी एक धनी व्यापारी की अर्धांगिनी बन सके। यहाँ पर अब समोसू के पास मौका था, क्योंकि वह यह समझ चुका है कि एंजेला कभी भी उसके पास से नहीं जाने वाली, अर्थात वो आई ही इसीलिए है ताकि वह धनी बन सके, तो वो उसकी इस बात का फायदा उठाना प्रारंभ कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि समोसू के जो नेत्र हैं और जो उसकी हरकतें हैं दोनों ही कतई ठरकता से काम कर रही हैं। जब उसका मन करता है तो वो उसके पास आता है और पीछे पट्ट से मारकर भाग जाता है। यदि उसका मन करता है तो वो उसके पॉम पॉम दबाकर भाग जाता है। यदि उसका मन करता है तो वो उसके साथ उलुल जुलुल हरकतें करना भी प्रारंभ कर देता है। यहाँ पर अपनी एंजेला इस बात का कदापि विरोध नहीं करती, क्योंकि उसे पता है कि यदि उसे इस घर में स्टे करना है तो उसे समोसू की बात माननी पड़ेगी। यदि वह उसकी बात का विरोध करती है तो समोसू एक बार फिर से उसकी शादी को किसी तरह से टलवा देगा। खैर, ये सिलसिला कुछ समय तक कार्यरत रहता है और कुछ समय के बाद समोसू भी एंजेला से प्रसन्न हो चुका है और वह ऐसा निर्णय ले लेता है कि वो अब अपने पिता की शादी उससे करवा देगा। इसी चलते एक दिन समोसू जब एंजेला के साथ उसके गृह में अकेला था तभी उसके घर का विद्युत कटन हो जाता है और यहीं पर हमें ज्ञात होता है कि एंजेला को अंधकार से अति भय है। उसके इस भय का लाभ उठाते हुए हमारा समोसू उसे अंधकार में ही भयभीत करने लगता है। जब एंजेला अति भयभीत हो जाती है तो वो समोसू से कहती है कि प्लीज तुम मुझे भयवंत करना बंद करो। तो समोसू उससे कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें भयभीत करना तो बंद कर दूंगा, परंतु उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। एंजेला जिसकी संपूर्ण रूप से फटी पड़ी है तो वो भी उसकी बात मान लेती है। जिसके बाद आप भी जानते हो कि समोसू उससे क्या करने के लिए बोलेगा और वहां पर हम देखते हैं कि उनके घर से पलंग के हिलने की आवाजें आने लगती हैं। आ, अंदर क्या हुआ होगा मुझे तो समझ नहीं आ रहा, आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। खैर, पलंग हिलाने के बाद अपना समोसू संपूर्ण रूप से तृप्त हो चुका है और वह अपने पिता से कहता है कि मेरे स्वप्न में एक बार फिर से मेरी माता आई थी और उन्होंने मुझे यह आदेश दिया है कि मैं अपने पिता को जाकर के यह बात बताऊं कि अब मेरी माता इस रिश्ते से संपूर्ण रूप से प्रसन्न हो गई हैं और अब मेरे पिता चाहे तो उस दासी से विवाह संपन्न कर सकते हैं। अब भाई साहब यह समाचार सुनते ही चाचा चौधरी की तो निकल पड़ती है, जिसके अगले ही दिन वो ले जाकर के एंजेला के साथ विवाह को संपन्न करते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं मूवी के अंतिम क्षण में जब चाचा चौधरी अपनी हो चुकी अर्धांगिनी अर्थात एंजेला जी से कहते हैं कि तुम अपने पुत्रों को चुंबन दो, यह यहाँ का रिवाज है, पर वह चुंबन एक माता की भांति होना चाहिए। जिसके बाद हम देखते हैं एंजेला रामू को चुंबन देती है और वो श्यामू को भी चुंबन देती है। परंतु जब बारी आती है अपने समोसू की तो वो उसे चुंबन न देते हुए उसे एक छोटी सी मुस्कान देती है। और उसकी इस मुस्कान को अगर हम हिंदी में अनुवादित करें तो उसका यही अर्थ है कि वो कह रही है, राजा अभी चुंबन रहने दो। और इसी संदेश के साथ यह मूवी भी यहीं पर समाप्त हो जाती है। यदि आपको हमारा यह चलचित्र पसंद आया हो तो लाइक बटन पर क्लिक करके आप हमें यह अवगत ज़रूर करा दें। नीचे कमेंट का कक्ष दिया हुआ है, वहाँ पर आप कमेंट अवश्य कीजिएगा कि आपका नाम क्या है या नाम भले ही मत कीजिएगा, परंतु आप अपने शहर का नाम अवश्य दर्ज कीजिएगा, जिससे हमें यह ज्ञात हो सके कि हमारी यह जो वीडियो है वह किस किस क्षेत्र में प्रसारित हो रही है। इसके उपरांत आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही और भी ज़्यादा टपाटप वाली वीडियोस आपके पास आती रहेंगी। यदि आप और भी ज़्यादा वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप हमारे द्वितीय चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यदि आपको मारकाट वाली अर्थात स्लैशर मूवीज भी भाती हैं तो आप एक कार्य कीजिए कि आप हमारे नए वाले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यदि आप मेरा मुख देखना चाहते हैं या फिर आप मुझसे कुछ वार्तालाप करना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि मैं आपकी पसंदीदा किसी मूवी का अनुवादन अपने इस चैनल पर अपलोड कर दूं, तो आप मुझे आकर के इंस्टाग्राम पर अवश्य बताइएगा। लिंक उसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारे हृदय की गहराइयों से आपकी गहराइयों को धन्यवाद।